But Q on Q crude थोड़ा हायर साइड पर था, तो वो पार्ट थोड़ा सा शायद मार्जिन प्रेशर दे सकता है इनके मार्जिन को, लेकिन वाई वाई नंबर बहुत अच्छा आने का अनुमान है। पाँच परसेंट के आसपास की रेवेन्यू ग्रोथ, करीब छप्पन परसेंट के आसपास की प्रॉफिटेबिलिटी में ग्रोथ, मार्जिन सत्रह परसेंट से सीधे बढ़ के तेईस साढ़े तेईस परसेंट आने की बातचीत और इबीटा फ्रंट पर भी 460 करोड़ से छह सौ तिरसठ करोड़ रुपए का एक इबीटा रहेगा। क्यू ऑन क्यू मार्जिन में प्रेशर, माइल्ड रेवेन्यूज पे थोड़ा सा प्रेशर आता दिखाई पड़ेगा, लेकिन ओवरऑल जो वाई वाई प्रेशर है उसमें वैम की जो कीमतें हैं उसमें एक फॉल वाई वाई बेसिस पर है जो कि कंपनी के नंबर्स को एक बढ़िया बूस्ट देगा। इसके अलावा रियल स्टेट में अभी आप पढ़ भी रहे थे नीचे कहीं कि रियल स्टेट सेक्टर अपने ऑल टाइम हाई पर है, डिमांड बहुत स्ट्रांग है और जैसे जैसे रियल स्टेट की डिमांड स्ट्रांग होती है pidilite के लिए भी बड़ा you know Tailwind मिलता है इस सेक्टर से, तो ये भी एक कंपनी के लिए अच्छा ट्रिगर है। और उसके अलावा डोमेस्टिक और इंटरनेशनल डिमांड अच्छी है। अब let's see Q on Q कितना मार्जिन पे प्रेशर आता है, लेकिन अदरवाइज एक अच्छे नंबर का अनुमान बाजार लगाकर चल रहा है।
अच्छे नंबर का अनुमान pidilite में है और स्टॉक आपके सामने। गाबा जी, ट्रेड है क्या इसमें कुछ 2948 के आसपास?
pidilite में देखना पड़ेगा क्योंकि pidilite का जो चार्ट है उसके हिसाब से लगता है कि एक सपोर्ट जोन पर है, लेकिन ट्रेड नहीं है। मेरे ख्याल से मैं अवॉइड कर दूं तो ठीक है, अवॉइड बेस्ट रहेगा, लेकिन ट्रेड नहीं लगता मुझे।
ओके, तो थोड़ा सा अवॉइड करें, देखते नंबर्स पर कितना खरी उतरती है कंपनी और कमेंट्री क्या आती है उसके बाद ट्रेड लिया जाए। फिर बारी है वोल्टास की और साथ ही साथ एसआरएफ की, और एसआरएफ के साथ तो ऑफकोर्स बाकी केमिकल कंपनियों के नंबर्स आएंगे भी।
तो आ, पहले वोल्टास की बात कर लेता हूँ। रेवेन्यूज करीब करीब सैंतीस सौ। पहले वोल्टास में आपको एक चीज़ और रिमाइंड कर दूं, क्यू फोर के जो अपडेट आए थे कंपनी के रिसेंटली, उन्होंने रिकॉर्ड बिक्री का नंबर मेंशन किया था कि उन्होंने इस बार इस क्वार्टर में रिकॉर्ड नंबर बिक्री का लिया है, तो वो इसका टेलविंड ऑलरेडी हम देख चुके हैं, बढ़िया तेजी आ चुकी है। सो रेवेन्यूज करीब सैंतीस सौ पचास करोड़ रुपए, मुनाफा करीब एक सौ इकहत्तर करोड़ रुपए, उन्नीस परसेंट के आसपास की बढ़त का अनुमान है। मार्जिन के केस में थोड़ा सा प्रेशर, छः सवा छः परसेंट के आसपास मार्जिन आएगा, साढ़े सात परसेंट के सामने, और इबीटा दो सौ उनतीस करोड़ आएगा, दो सौ अट्ठारह करोड़ रुपए के सामने। आ, दो तीन चीज़ें, यूसीपी, ईएमपीएस और पीईएस, ये तीन कारोबार जो इनके मेजर कारोबार है, उसमें यूसीपी करीब इक्कीस परसेंट, ईएमपीएस करीब बयालीस परसेंट और पीईएस कारोबार में उन्नीस परसेंट के आसपास ही ग्रोथ रहने का अनुमान है। इसके अलावा कंपनी के जो एक स्ट्रॉन्ग नंबर आए थे क्यू फोर में, उन्होंने वैसे ही मेंशन कर दिए थे कि बहुत रोबस्ट डिमांड देखने को मिली है और उस रोबस्ट डिमांड के बीच में ये स्टॉक ऑलरेडी परफॉर्म कर रहा है। सो एक्सपेक्टेशन हाई है और उसके सामने नंबर आएंगे, मिले जुले काइंड ऑफ नंबर कह लीजिए, एक मार्जिन में प्रेशर और रेवेन्यू साइड पे थोड़ा सा बेटर साइड पे नंबर रहेगा। ऑन the contrary अब एसआरएफ के नंबर्स की बात की जाए तो एसआरएफ के केस में फ्लैट सेल्स है, करीब करीब सैंतीस सौ चौहत्तर करोड़ रुपए की सेल्स है। इबीटा में प्रेशर है, वाई वाई बेसिस पर आप और मुनाफे में भी प्रेशर दिखेगा आपको, पाँच सौ बासठ करोड़ से चार सौ सोलह करोड़, मार्जिन में चौबीस परसेंट से घट के इक्कीस परसेंट आने का अनुमान है। ये वाई वाई है। क्यू ऑन क्यू बेसिस पे एक पूरे केमिकल साइकिल में स्टेबलाइजेशन और अपटिक के साइन आने शुरू हो चुके हैं, तो एक अच्छे नंबर की उम्मीद आप क्यू ऑन क्यू बेसिस पे लगाएंगे। वाई वाई जो मार्जिन चौबीस से घट के इक्कीस आ रहे थे, क्यू ऑन क्यू वही मार्जिन अट्ठारह से बढ़ के इक्कीस होंगे। So Q on Q number strong आएंगे, वाई वाई नंबर थोड़े से वीक रहेंगे।
इनके केमिकल सेगमेंट के जो मार्जिन, एबिट मार्जिन जो थे वो पैंतीस परसेंट के आसपास थे और अब की बार भी शायद थोड़े से बेटर साइड पे देखने को मिल सकते हैं। और ओवरऑल जो नंबर्स हैं उनमें सीजनली है, क्योंकि एक स्ट्रॉन्ग क्वार्टर साइड पे आप इसे मान के चलिए तो एक ये मान के चलें कि लास्ट क्वार्टर के सामने बढ़िया क्वार्टर आएगा, लेकिन लास्ट ईयर के सामने थोड़ा कमजोर क्वार्टर देखने को मिल सकता है।
ओके, तो ये बात हुई एसआरएफ और साथ ही साथ।